असलाम अलेकुम आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नई वीडियो आप अपने ऊशे मशीन में टूइन नीडल का यूज कैसे कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं यह देखी मैंने टूइन नीडल लेली है इसकी प्लैट वाली साइड आपको पीछे की तरफ रखने हैं गोल वाली साइड आपको अपनी तरफ यानि आगे की तरफ रखने हो इस तरह से आप इसको इंसाइट करना है यहाँ पर यह देखी इस तरह से यहाँ उपर करके इसको जितना हाथ से टाइट हो जाए उपना हाथ से कर लें बाकि आप एक स्कूल ट्राइवर की मदब से जो कि मशीन के साथ ही अवेलिबिल होता है उसतरा उसको टाइट कर लें और नेटल को नेचे करके देखें कहीं यह टकरा तो नहीं गही इस तहहों से हैंड़ से यूज लगत है तो आप इसको बोड़ा सा और टाइप कर सकते हैं जड़ी अब देखते हैं इसका कैसे अप्रेट करते हैं यहां पर हमने डॉनों स्पूली को उपर कर लिया है और इसमें हमें दो रील की जरूरत होगी दो धागी की जरूरत होगी यह देखिए आप तरह और अपना धागा लगाते हैं उसी तरह से आपको कुछ नहीं करना उसी तरह से आपको इसमें धागा लगाना है और इस धागी को नीचे इधर राइट हैंड साइड पर लगा देना है अब आपको दूसरा धागा लेना है इसी तरह बिल्कुल इसी तरह जैसे आपने पहले लिया था इसे भी ऐसे लगाते हुए और इसको लेफ्ट हैंड चाइड पर जो हमें एक हुख दिया हुआ है उसमे लगाना है और अब दोनों नीडल में हमें ठागा पीराँ है यह दिखी मैंने ठागा कर लिया है अब हम नीचे हमने सिटल में तोह बी पहले सही धागा भर रखता है अब हम उसको चला कर देखेंगे कि कैसे काम कर रही है आप वी पप्रापरा लें उसका देला हैंड बिल सुवे कु नेचे करें और फिस तहां से सिलाई लगाएं इसाहां से हमारी सिलाई आती हैं चलिए एक और लगां कर देखते हैं सिलाई यह देखिए हमारी सिलाई लग चुकी है कुछ इस तरह से हमारी बांट से लगती है और बैक से भी मैं आपको दिखा देती हूँ कैसी लगती है ये कुछ इस तरह से बैक से लगती है अगर आपको ये वीडियो हेल्फुल लगे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें अपने दोस्तों में शेयर करें थैंक यू फॉर वाचिंग